नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। दोस्तों, कुछ दिन पहले की बात है जब Prime Minister Modi US official state visit पर गए हुए थे और उसी वक्त वहां पे फॉर्मर प्रेसिडेंट Barack Obama एक काफी चौंकाने वाला इंटरव्यू देते हैं, जिसमें वो India की माइनॉरिटीज पर कमेंट करते हैं और कहते हैं कि अगर मैं Biden की जगह होता तो Prime Minister Modi से टफ सवाल पूछता और कहीं ना कहीं India की जो माइनॉरिटीज हैं उनकी कंपैरिजन वो चाइना के उइघुर से कर देते हैं। अब जाहिर सी बात है, इस इंटरव्यू के बाद भारत में अगर आप देखें तो बहुत ज़्यादा रिएक्शन देखने मिलता है, जिसमें आप देखें तो निर्मला सीतारमन जी से लेकर डिफेंस मिनिस्टर तक अपने अपने कहीं ना कहीं व्यू पॉइंट्स रखते हैं। अब दोस्तों उसके बाद अगर आप देखें तो काफ़ी इस रिएक्शन को देखने के बाद अब अमेरिकन ऑफिशियल्स ने कुछ क्लैरिफिकेशन दिया है। तो यूएस स्टेट ऑफिशियल ने ऐसा कहा है कि Joe Biden administration का बहुत ज़्यादा कहीं ना कहीं रिस्पेक्ट है प्रेसिडेंट Barack Obama के लिए, लेकिन जो Barack Obama ने कहा उसका White House से कोई लेना देना नहीं है। उन्होंने जो कुछ कहा वो White House से पूछ कर नहीं कहा, बल्कि एज अ Private Citizen कहा है। अब दोस्तों जाहिर सी बात है, इससे ये पता चल रहा है कि जो India का रिएक्शन है उसके बाद यूएस के स्वर कुछ मध्यम होते हुए दिख रहे हैं, यानी कि India से ऑफिशियल लेवल पर एक दबाव यूएस पर बना है, जिस वजह से ये क्लैरिफिकेशन आ रही है। तो क्या अब तक हुआ है दोस्तों, आइए आज की क्लास में इसी पर चर्चा करते हैं। पर इससे पहले आगे बढ़े, आप लोगों के लिए जरूरी अनाउंसमेंट है दोस्तों, अग्निपथ बैच हम लेकर के आ रहे हैं। केवल तीन दिन बचे हैं क्योंकि थर्ड जुलाई से बैच स्टार्ट हो रहा है। दोस्तों इस बैच में आपको नौ सौ से अधिक घंटे के लाइव क्लास मिलेंगे, जो कि आप देखें तो सवा लाख रुपए आप खर्च करके यूजुअली पाते हैं। तीस हजार रुपए खर्च करके जब आप मेंस टेस्ट सीरीज पाते हैं वो भी इसमें आपको मिलेगा। प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज जिसको पाने के लिए आप पंद्रह हजार रुपए खर्च करते हैं वो भी मिलेगा। इन टोटल अगर आप देखें तो वन पॉइंट सेवन लाख रुपीस खर्च करने के बाद जो आपको मिलता है वो आपको यहाँ पर हम दे रहे हैं केवल सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। दोस्तों यहाँ पे आपको बता देता हूँ, ये आपको ऑफर मिल रहा है जिसमें आपको free mains mentorship and interview guidance programme भी मिलेगा। इसके सिवा दोस्तों अगर आपका ज्योग्राफी ऑप्शनल है तो मेक श्योर आप कॉम्बो ले लें, क्योंकि इसमें अग्निपथ और ज्योग्राफी ऑप्शनल दोनों मिल रहा है केवल तेरह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में, जिसमें फ्री टेस्ट सीरीज भी मिलेगी। दोस्तों केवल तीस जून तक ये वैलिड है, जिसमें आपको ज्योग्राफी ऑप्शनल 250 प्लस आवर्स की क्लास मिलने वाली है। दोस्तों आप हमें सारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर भी जरूर फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों आपको जैसा एक बार मैं जल्दी से याद दिला देता हूं, CNN को Obama इंटरव्यू दे रहे थे जिसमें उन्होंने कहा कि जो उइघुर्स की सिचुएशन है वो चैलेंज है और उसको अगर अटेंशन देने की आवश्यकता है तो जो मुस्लिम माइनॉरिटी मेजॉरिटी हिंदू India में रहते हैं उनका भी प्रोटेक्शन बड़ा इंपॉर्टेंट है। और इस पर भी अगर मैं Biden की जगह होता, यानी Obama Biden की जगह होते, तो Prime Minister Modi से इन मुद्दों पर जरूर सवाल पूछते।
और वो यहाँ तक कह बैठते हैं इस इंटरव्यू में कि अगर इंडिया में माइनॉरिटीज़ के राइट्स को प्रोटेक्ट नहीं किया जाएगा तो कहीं ना कहीं एक टाइम ऐसा आएगा जब इंडिया टूटना शुरू कर देगा। दोस्तों अब ये बातें अगर आप देखें तो बातों में तो सही बात है, किसी भी देश में माइनॉरिटी हो मेजॉरिटी हो सभी के अधिकारों को प्रोटेक्ट करना चाहिए, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन यहाँ पे उइघुर से इंडिया की सिचुएशन को कंपेयर करना और इस प्रकार के कहीं ना कहीं एलिगेशंस लगाना कि इंडिया में अगर राइट्स प्रोटेक्टेड नहीं है तो ये कहना बड़ा गलत होगा। इस प्रकार का आपको क्यों लग रहा है ऐसा कि इस प्रकार से इंडिया में माइनॉरिटी राइट्स प्रोटेक्टेड नहीं है? तो जाहिर सी बात है इस कमेंट के बाद इंडिया में टॉप मोस्ट लेवल से ओबामा के खिलाफ कुछ कुछ बातें निकलनी शुरू होती हैं, जैसे फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी, ये सभी कहना शुरू कर देते हैं कि देखिए ओबामा तो वो हैं जिनके आज मुस्लिम राइट्स की बात कर रहे हैं, लेकिन इन्हीं के during his president presidential tenure जब इनका था उस वक्त यूएस ने छह मुस्लिम डोमिनेटेड नेशंस पर बॉम्बिंग की है। दोस्तों यहाँ पे कुछ लोग हिमंत बिस्वा शर्मा जी जो कि असम के मुख्यमंत्री हैं उनसे भी सवाल पूछने लगते हैं, ओबामा ने इतना कुछ कह दिया तो क्या आप पुलिस भेजने वाले हैं ओबामा को पकड़ने के लिए? तो इसमें भी हिमंत बिस्वा शर्मा कुछ कह देते हैं कि बराक ओबामा नहीं, फिलहाल तो कई लोग हैं जिनको प्रोटेक्ट करने की, जिनको पकड़ने की असम पुलिस इस वक्त प्रायोरिटी में उनको पकड़ना है। तो दोस्तों इस प्रकार के बयान होते हैं जो बताता है कि इंडिया में काफी ज्यादा एंगर होता है। लेकिन अब इसी को ध्यान में रखते हुए दोस्तों ये तो ऑफिशियली अगर आप देखें तो क्या बोला गया यूएस को ये तो क्लैरिटी नहीं है, लेकिन ये सोशल मीडिया स्पेस में इतना भारत के टॉप मोस्ट लेवल से ओबामा के खिलाफ बातें निकली हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन अब यूएस ऑफिशियल ने कुछ क्लैरिफिकेशन दिया है, क्योंकि दोस्तों सवाल यहाँ पे बड़ा सिंपल उठ रहा था जो कि इंटरव्यू में भी पूछा जाता है यूएस ऑफिशियल से, क्या ऐसा है कि आप कोई गुड कॉप और बैड कॉप वाला गेम खेल रहे हैं जिसमें बाइडन इंडिया को वू करने के लिए गुड कॉप बन रहे हैं और ओबामा वहीं स्टर्न मैसेज दे रहे हैं बैड कॉप बन के, क्या आपको कुछ ऐसा लग रहा है? तो इसी पे यूएस ऑफिशियल ने साफ साफ कहा, देखिए हम प्रेसिडेंट ओबामा का रिस्पेक्ट करते हैं लेकिन वो Private Citizen है, उन्होंने जो कहा उसमें White House से कोई लेना देना नहीं है, कोई कोऑर्डिनेशन नहीं है। इसके सिवा यूएस ऑफिशियल ने एक बात कही जो कि आपको सुनना होगा कि उन्होंने कहा कि बाइडन ने हर प्रकार का इशू पीएम मोदी के साथ उठाया है, मतलब हर प्रकार की बातें हुई हैं, जो ओबामा कह रहे हैं वो बातें भी हुई हैं। और उसने ये भी कहा, यूएस ऑफिशियल ने कहा कि प्राइम मिनिस्टर मोदी ने भी बाइडन से हर प्रकार का सवाल किया है, लेकिन ये सारी बातें डिग्निफाइड और रिस्पेक्टफुल मैनर में हुआ है। इसके सिवा यूएस ऑफिशियल ने वॉल स्ट्रीट जर्नल के रिपोर्टर को डिफेंड किया। दोस्तों एक्चुअली यूएस ऑफिशियल जिसकी बात कर रहे हैं एक्चुअली एक वॉल स्ट्रीट जर्नल थी जिन्होंने, जर्नल की रिपोर्टर थी जिन्होंने प्राइम मिनिस्टर मोदी से सवाल पूछे सेम मुस्लिम राइट्स के बारे में, इंडिया के डेमोक्रेटिक स्टेटस एंड सेक्युलरिज्म के बारे में, जिसको बखूबी प्राइम मिनिस्टर मोदी ने जिसका जवाब भी दिया।
तो अब इसके बाद अगर आप देखें तो उनका कहना है कि देखिए इसको तो हम डिफेंड करेंगे, अगर हमारे रिपोर्टर सवाल पूछते हैं तो ये तो sign of free and open press है जो कि यूएस में है, तो इसको तो हम इसके खिलाफ कुछ नहीं कहते, ये सही बात है। लेकिन हाँ, उनको बुली किया जा रहा है उन रिपोर्टर को सोशल मीडिया स्पेस पे, वो बिल्कुल गलत है। दोस्तों यहाँ पे आपको बता देता हूँ कि इससे ये पता चल रहा है, इस पूरे अगर आप देखें तो यूएस ऑफिशियल का जो कहना है वो ये है कि जो ओबामा ने किया वो आप white house and US के ऑफिशियल बयान से कंपेयर मत कीजिए, दोनों दो अलग-अलग चीज़ें हैं और ऐसा बिल्कुल नहीं है कि दोनों एक साथ मिल के कर रहे हैं, बिल्कुल नहीं। इस वक्त जो यूएस ऑफिशियल ने जो कहता कहना बड़ा सिंपल है कि यूएस जो ऑफिशियली इंडिया के साथ अपने आप को प्रेजेंट कर रहा है, जो बातें कर रहा है, वही आप मान के चलिए, that is the official thing. और यहाँ पे ओबामा के साथ कहीं से भी कोई कोऑर्डिनेशन नहीं था और कहीं ना कहीं ये दिख रहा है कि इंडिया का भी यूएस पे प्रेशर बना हुआ है, जिस वजह से इस प्रकार के बयान सामने निकल कर आ रहे हैं। दोस्तों आज की क्लास पसंद आई होगी तो लाइक जरूर कीजिएगा। इसके सिवा अगेन याद दिला देता हूं, अग्निपथ बैच है दोस्तों, केवल तीन दिन बच रहे हैं। 1.7 लाख रुपीस में जो आपको मिलता है हम आपको दे रहे हैं केवल सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में, पर यह तब मिलेगा जब आप कूपन कोड के सी वन जीरो का इस्तेमाल करते हैं। इसके सिवा अग्निपथ प्लस ज्योग्राफी ऑप्शनल है दोस्तों, जिसमें कॉम्बो आपको हम दे रहे हैं, जिसमें अग्निपथ में complete GS, geography optional, complete geography optional केवल तेरह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में मिलता है। Use the code K C one zero. इसके सिवा दोस्तों इस लेक्चर का पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा, कृपया डाउनलोड कर लें। आप चाहें तो ज्योग्राफी ऑप्शनल सेपरेटली भी बाई कर सकते हैं, सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में उपलब्ध है। एक अगस्त से बैच स्टार्ट हो जाएगा। सी सैट कोर्स भी है दोस्तों, वो भी आप बाई कर सकते हैं, एक जुलाई से स्टार्ट हो रहा है। Pathfinder Agnipath prelims test series है, मेंस टेस्ट सीरीज है, इसका भी फायदा उठाएं। अगर आप हिंदी माध्यम में पढ़ना चाह रहे हैं जीएस तो आपके लिए बोध बैच है, सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपए में उपलब्ध है। Use the code K C one zero. हमारी टीम है pathfinder की, जो बहुत ही एक्सपीरियंस टीम है। इसके सिवा पर्सपेक्टिव सीरीज है, उसे भी देखिए और हमें हमारे सारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर जरूर फॉलो करें।